दोस्तों, पंजाब और चेन्नई के बीच हमें एक जबरदस्त मुकाबला देखने को मिला और आखिरी ओवर में पंजाब को जीत के लिए छह गेंदों में नौ रन की जरूरत थी। चेन्नई के लिए गेंदबाजी कर रहे पथिराना की पहली और दूसरी गेंद पर एक एक रन ले लिया गया। तीसरी गेंद डॉट रही, वहीं चौथी गेंद पर दो रन ले लिए गए। अब पंजाब को जीत के लिए दो गेंदों में पांच रन की जरूरत थी। पांचवी गेंद पर सिकंदर रजा ने दो रन ले लिए। अब अंतिम गेंद पर जीत के लिए तीन रन की जरूरत थी और आखिरी गेंद पर सिकंदर रजा ने एक शानदार चौका लगाते हुए जीत पंजाब की झोली में डाल दी। इस प्रकार से जीते हुए मैच को चेन्नई की टीम हार गई और पंजाब ने एक शानदार जीत दर्ज की।